Hello guys, हमारे चैनल पर आपका पुनः हार्दिक हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में हम एक महत्वपूर्ण फार्मूले को पढ़ेंगे और उस पर आधारित कुछ प्रश्नों को पढ़ेंगे। तो आइए, वो महत्वपूर्ण फार्मूला क्या है, जैसा कि हमने बोर्ड पर लिख दिया है, integration of one upon a square plus x square d x होता है one upon a tan inverse x by a. ये किस तरह से होता है इसको हम प्रूव करके दिखाएंगे। तो सबसे पहले देखिए, यहाँ पर हम इसको लिख लेते हैं, I equal to integration one upon a square plus x square d x. इसको हम सोल्व करेंगे, प्रूव करके दिखाएंगे कि ये फार्मूला किस तरह से बना हुआ है। तो देखिए यहाँ पर हम पहले लेते हैं x equal to A T मानते हैं। X equal to क्या मानने हैं, ए टी। तो x equal to A T मान, मानते हैं तो यहाँ पर हम इसका क्या करेंगे, डिफरेंशियल करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू x। तो देखिए x का डिफरेंशियल क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। ध्यान दीजिए x का डिफरेंशियल क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। और at का x के रिस्पेक्ट में करेंगे तो a तो कांस्टेंट हो गया a, और t का हो जाएगा dt by D x. चलिए मैं लिख दे रहा हूं। उसके बाद dx इधर लेके आ जाएंगे तो dx equal to क्या, a dt। तो इस तरह से dx किस में बदल जाता है, a dt में बदल जाता है। और जहां x है वहां पर हम a t लिख देंगे। अतः जो i है वो इस तरह से हो जाएगा, I equal to integration one upon a square plus x square, x मतलब ए टी का स्क्वायर। तो देखिए ए टी का स्क्वायर करेंगे तो ए स्क्वायर टी स्क्वायर हो जाएगा और डी एक्स को हम लिख देंगे a d t, a d t. इसके बाद होता क्या है, यहां पर हम इसको लिख देते हैं ए डी टी और इसमें से कॉमन क्या जाएगा, ए स्क्वायर कॉमन आ जाएगा। दोनों में से ए स्क्वायर कॉमन आ जाएगा। तो ए स्क्वायर कॉमन लेने पर यहां बचेगा वन प्लस टी स्क्वायर। इसके पश्चात हम इसको क्या करेंगे, एक ए से ए के कैंसिल हो जाता है। तो अगली स्थिति में होता क्या है, ए से ए कैंसिल होने पर ऊपर तो बच जाता है वन और नीचे एक ए बच जाता है। उस ए को हम इधर लिख दे रहे हैं। ध्यान दीजिए, एक ए से ए कैंसिल हो जाने पर एक ए नीचे बचता है, जिसे वन अपान ए के रूप में सेपरेट लिख दिया है, और बाकी बच गया वन प्लस टी स्क्वायर। यहाँ पर चर कौन है, टी है, तो इसलिए ए वाली जो राशि थी वो अचर है, इसको बाहर रख दिया। अब आपको ध्यान ये रखना है कि वन अपान ए को तो एज it is लिख दिया, अब one upon one plus t square d t, ये हमने फार्मूला पढ़ा हुआ है, इसका Integration होता है टेन इनवर्स टी।
और टेन इनवर्स टी, तो ये लीजिए वन अपान ए और टेन इनवर्स टी, टी तो हमने माना था, उसको रिटर्न करना है, तो देखिए टी को हम क्या लेते हैं, यहाँ से एक्स बाय ए ले सकते हैं, तो यहाँ ले देते हैं एक्स बाय ए, चूंकि टी इक्वल टू क्या होता है, एक्स बाय ए होता है, ये इस समीकरण से जो हमने माना था उसके थ्रू। तो इस तरह से आप देख पा रहे हैं कि जो इसका Integration है हमें one upon a tan inverse x by a प्राप्त हुआ। इस तरह से ये फार्मूला हमारा प्रूव हो जाता है। अब इस तरह के फॉर्मेट के सवाल जनरली पूछे जाते हैं, तो उनको किस तरह से सोल्व करते हैं उस प्रक्रिया को समझने के लिए हम कुछ प्रश्नों को हल करके आपको दिखाते हैं। तो ये लीजिए एक क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर है जिसे आप देख पा रहे हैं, इसका हमें Integration करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर प्रतिस्थापन विधि का ही यूज करेंगे और प्रतिस्थापन विधि का यूज करते हुए इसको इस, इस स्टैंडर्ड फॉर्म में बदलेंगे। ये जो प्रश्न हमारा है इसको इस स्टैंडर्ड फॉर्म में हम बदलेंगे और वो आसानी से बदल जाएगा। देखिए किस तरह से होगा। यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि टेन एक्स का डिफरेंशियल जो होता है वो सेक स्क्वायर एक्स होता है, तो टेन एक्स को टी मान लेना हमारा उचित रहेगा। तो हम यहाँ क्या लिखते हैं, माना tan x equal to t, then इसका डिफरेंशियल करेंगे तो क्या जाएगा, sec square x d x equal to d t. अब जहां पर sec square x d x आता है उसको क्या लिखते हैं डी टी, और जहां टेन एक्स आता है वहां पर टी। अतः हमारा जो प्रश्न है वो इस तरह से बदल जाएगा। अतः I equal to ये sec square x d x d t में चला गया और ऊपर कुछ नहीं बचता, इसलिए हम क्या लिख देंगे वन, और जो टेन एक्स है उसको हम क्या लिख देंगे टी स्क्वायर, और फोर है उसे क्या लिख देंगे टू का स्क्वायर। अब आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर यदि इसको इधर लिख दें और इसको इधर लिख दें तो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो two square plus t square d t, आप नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा, लेकिन मैं आपको दिखाना चाहता हूं इसी रूप में। देखो ये ए हो गया और टी डी टी, यहाँ चर क्या था एक्स था, और यहाँ चर क्या है, यहाँ पर चर एक्स है इसलिए यहाँ एक्स आया था, यहाँ चर टी है इसलिए यहाँ पे टी स्क्वायर आया है। अब इसका Integration क्या होता है, one upon a tan inverse x by a, तो इसका Integration क्या हो जाएगा, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, इसका Integration हो जाएगा वन अपान ए, ए के रूप में हमारे पास क्या है टू, फिर tan inverse x by a, लेकिन यहाँ पे क्या है टी है, तो हम क्या लिखेंगे t by a, a means कितना टू, तो ये Tan inverse t by two. अब one by two tan inverse t को रिटर्न करना है और टी है क्या, टेन एक्स, इसलिए क्या ले देंगे टेन एक्स बाई टू। चाहे तो आप प्लस सी भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से आप देख पा रहे हैं कि इस फार्मूले का यूज करते हुए हमने इस प्रश्न को किस तरह से सॉल्व किया है। आइए एक अन्य प्रश्न को और हल करके दिखाते हैं। तो ये लीजिए, एक क्वेश्चन आपके सामने और प्रस्तुत है, इसे हम सॉल्व करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमें स्टैंडर्ड फॉर्म बदलना है। तो देखिए इसमें एक्स स्क्वायर आया है तो यहाँ भी एक्स स्क्वायर आया है, लेकिन इसमें यहाँ पर टू नहीं है, इसलिए इस टू को हम यहाँ क्या हटाएंगे और हटाने के लिए इन दोनों में से टू क्या ले लेंगे, कॉमन ले लेंगे। तो दो कॉमन लेने के बाद हम इसको इस तरह से लिख देंगे पच्चीस धन एक्स स्क्वायर डी एक्स। तो देखिए ये हो गया। इस पच्चीस को हम क्या लिखते हैं, आगे चलकर इस फॉर्मेट में जो स्टैंडर्ड फॉर्मेट है उसी में लिख देते हैं वन अपान फाइव का square plus x square d x. अब क्या देख पा रहे हैं कि बिल्कुल एज इट इज है, जिस तरह से हमारा फार्मूला है उसी फॉर्मेट में आप देखेंगे तो आपको ये नजर आएगा। ये वन, ये वन, ये ए स्क्वायर, तो ये ए मीन्स फाइव है और ये एक्स स्क्वायर डी एक्स है। तो अब कुछ नहीं है, इसका Integration क्या होता है वो हमें पता है, वन अपान ए, तो हमारे पास ए के रूप में कौन है, क्या है, पांच है, और tan inverse x upon a, तो ये एक्स और अपान ए, ए के रूप में फाइव और प्लस ये हम चाहे तो लगा सकते हैं। इस तरह से वन इंटू वन और टू इंटू फाइव टेन और tan inverse x by five plus c. तो इस तरह से आपने देखा किस तरह से आसानी से सवाल हल हो जाता है। आपको कुछ प्रश्नों की स्वयं को प्रैक्टिस करना है ताकि फार्मूला आपको बेहतर तरीके से समझ में आ जाए। हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद साथियों। जय हिंद, जय भारत।